हेलो एवरीवन स्टूडेंट्स, बच्चों आज का जो सेशन है उसमें हम डिस्कस करेंगे forestry का लेक्चर 4, जिसके अंदर हम agroforestry system हम पढ़ रहे थे। agroforestry system में हमने स्ट्रक्चरल बेसिस पर हमने agroforestry system को पढ़ा। आज हम functional basis, Socioeconomic basis और Ecological Basis पर जो है agroforestry system को समझेंगे। ठीक है, अब इसके बाद के जो लेक्चर्स है उसमें क्या होगा, उसमें हम रोल ऑफ forestry पढ़ेंगे। मतलब कि कुछ आप, अ, कुछ ऐसी चीज़ें जहाँ पर क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि बहुत सारे पेड़ों के नाम, उनके साइंटिफिक नाम, उनके जो प्रोडक्ट क्या-क्या फॉरेस्ट से हमें क्या-क्या प्रोडक्ट मिलते हैं, फूड मिलते हैं तो कौन-कौन से पेड़ से मिलते हैं, फाइबर मिलता है तो किन से किन-किन पेड़ों से मिलता है, फ्यूल वुड लकड़ी मिलती है तो कौन-कौन से पेड़ों से मिलती है, है ना, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। मतलब रोल जो है, प्रोडक्ट जो है उनके बारे में पढ़ेंगे। Then आपका डिफरेंट ट्रीज है, जो इंपॉर्टेंट ट्री क्रॉप है उनके बारे में पढ़ेंगे। एक आपका अगर लेजिस्लेशन वाला लेक्चर रहेगा, then एक आपका लेक्चर टर्मोलॉजी के बेसिस पे रहेगा। टर्मोलॉजी नोट्स भी दे दूंगा, नहीं भी पढ़ाऊंगा तो चलेगा, बट देखेंगे जैसा भी होगा। 3-4 लेक्चर और आपके होने हैं इसमें, तो हर वो चीज़ कवर करेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ से इंपॉर्टेंट है, है ना। एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है क्योंकि सिलेबस कोई डिफाइन नहीं है, है ना, किसी भी चीज़ का कोई सिलेबस यहाँ पर डिफाइन नहीं है, तो कुछ भी पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले सेकंड जो है हमारा, पहला हमने स्ट्रक्चरल बेसिस पर पढ़ लिया, सेकंड है फंक्शनल बेसिस पर। ठीक है, जो फंक्शनल बेसिस है, फंक्शनल बेसिस पर जो है हमें यहाँ पर क्लासिफिकेशन फंक्शनल बेसिस पर पढ़ना है, Socioeconomic पर पढ़ना है। तो जो फंक्शनल बेसिस है, फंक्शनल बेसिस, तो फंक्शनल बेसिस पर agroforestry system का क्लासिफिकेशन हम समझते हैं। फंक्शनल बेसिस पर, फंक्शनल बेसिस पर जो क्लासिफिकेशन हम समझते हैं वो दो प्रकार से क्लासिफिकेशन होता है। फंक्शन का क्या मतलब है कि जो फॉरेस्ट है उससे हमें क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, हमें क्या बेनिफिट्स मिलता है, क्या उसके फंक्शन होते हैं फॉरेस्ट के, या फिर हम जो प्लांटेशन कर रहे हैं उसके क्या बेनिफिट्स होते हैं। तो दो तरीके के बेनिफिट्स हमें मिलते हैं। एक तो प्रोडक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब प्रोडक्शन मिलता है वहाँ पर हमें। दूसरा प्रोटेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब कि हमें वहाँ से कुछ जो है प्रोटेक्शन, मतलब जो हमारी क्रॉप को प्रोटेक्शन, हमारी बिल्डिंग को प्रोटेक्शन, इस तरीके की प्रोटेक्शन हमें मिलते हैं, है ना। तो दो चीज़ों को समझना है यहाँ पर। दो तरीके के यहाँ पर फंक्शन आपको देखने को मिलेंगे। एक आपको मिलेगा फंक्शन यहाँ पर देखने को, वो है प्रोडक्शन फंक्शन। क्या मिलेगा? Production function. Production function, सीधी सी बात है, हमें agroforestry से क्या मिलेगा, मतलब हम फसल भी लगा रहे हैं, साथ में पेड़ पौधे भी लगा रहे हैं, तो हमें एक तो प्रोडक्शन मिलेगा। प्रोडक्शन क्या, हमें फूड मिलेगा, फाइबर मिलेगा, फ्रूट मिलेगा, फॉडर मिलेगा, फ्यूल फूड मिलेगी, मतलब लकड़ियाँ मिलेगी, और भी कई सारे प्रोडक्ट मिलेंगे। ठीक है, दूसरा हम समझते हैं यहाँ पर प्रोटेक्टिव या प्रोटेक्शन फंक्शन। प्रोटेक्शन फंक्शन, दूसरा क्या आ जाएगा हमारा, प्रोटेक्शन फंक्शन। अब प्रोटेक्शन फंक्शन क्या, जैसे शेल्टर बेड है, विंड ब्रेक है, है ना, सॉइल कंजर्वेशन है, वाटर कंजर्वेशन है, सॉइल इंप्रूवमेंट होगा, शेड मिलता है, छाया मिलती है किसको, हमें छाया मिलती है पेड़ पौधों से, एनिमल को छाया मिलेगी पेड़ पौधों से, हमारी क्रॉप को जो है शेड या छाया मिलेगी, अ, जो पेड़ पौधों से, तो ये प्रोटेक्टिव है।
इनका जो डिटेल है वो मैं आपको करवाऊंगा रोल ऑफ forestry के अंदर। जैसे प्रोडक्शन के अंदर हमने बात की, प्रोडक्शन के अंदर हमें क्या मिलेगा, तो प्रोडक्शन के अंदर हमने बात की हमें मिलेगा फूड। क्या मिलेगा? फूड। दूसरा हमें मिलेगा फोडर। क्या मिलेगा? फोडर। तीसरा हमें क्या मिलेगा यहाँ पर? फ्यूल वुड। फ्यूल वुड मतलब ईंधन के लिए लकड़ी मिलेगी। और भी कई सारे अदर प्रोडक्ट्स या अदर वुड्स भी मिलेंगी, अदर लकड़ियाँ भी, जैसे पल्प वुड होती है, प्लाईवुड होती है, है ना। ये तो फ्यूल ईंधन के लिए लकड़ी हो गई। पल्प वुड भी होती है, प्लाईवुड जो फर्नीचर वगैरह बनवाते हैं हम, वो प्लाईवुड मिलती है। तो अदर कई सारे वुड, तो ये इन सब के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे रोल ऑफ forestry के अंदर। जैसे फ्यूल वुड कौन कौन से जो पेड़ है जहाँ से फ्यूल वुड हमें लकड़ी वाली जो है आ, मिलती हैं, ईंधन वाली लकड़ियाँ मिलती हैं। प्लाईवुड वाली लकड़ियाँ किस पेड़ों से मिलती हैं, उन सारे पेड़ों के नाम भी हमें पढ़ना है, याद रखना है। इंडस्ट्रियल वुड कौन कौन सी है जो मतलब जो इंडस्ट्री में कारखानों में यूज़ होती है, जैसे वही फर्नीचर टाइल्स ये सब बनाने के लिए यूज़ होती है, उन सब के नाम याद करना है। तो ये सब हम नेक्स्ट लेक्चर जो रोल ऑफ forestry है उसके अंदर पढ़ेंगे। यहाँ बस हमें ये समझना है कि प्रोडक्शन फंक्शन में क्या क्या चीज़ें आती हैं। और नंबर फाइव पे आप समझोगे तो अदर प्रोडक्ट कई भी और कई सारे प्रोडक्ट्स हमें मिलते हैं। और कई सारे प्रोडक्ट मतलब फ्रूट भी मिलेगा आपको, है ना, फ्रूट भी यहाँ पर फल भी मिल जाएंगे, ठीक। कई सारे प्रोडक्ट हमें मिल जाते हैं वहाँ पर agroforestry system के अंदर, आप प्रोडक्टिव फंक्शन के अंदर जाएंगे तो, ठीक है। अब प्रोटेक्शन फंक्शन की बात करें तो प्रोटेक्शन फंक्शन में आपको मिलेगा शेल्टर बेल्ट। क्या मिलेगा? शेल्टर बेल्ट, शेल्टर बेल्ट। और दूसरा आपको मिलेगा विंड ब्रेक, विंड ब्रेक, ठीक। एक स्टूडेंट ने मुझसे पूछा है कि सर शेल्टर बेल्ट और विंड ब्रेक में डिफरेंस क्या है, डाउट हो रहा है उस बच्चे को। तो देखो ये दोनों जो है ना, इसको मैं अगला जब रोल पढ़ाऊंगा ना उसमें ये दोनों भी आएंगे डिटेल में, ये दोनों भी क्या आएंगे डिटेल में आएंगे। शेल्टर बेल्ट क्या है, विंड ब्रेक क्या है, डिफरेंस क्या होता है समझो। विंड ब्रेक का जनरली हम यूज़ क्रॉप के साथ साथ हमारी बिल्डिंग को हवा से प्रोटेक्ट करने के लिए भी करते हैं, कोई नहरें हैं उसको प्रोटेक्ट करने के लिए करते हैं, हमारे जो एनिमल हैं, है ना, जो गाय भैंसें बकरियां हमारी है उनको अगर ठंडी हवाएं चल रही है उनसे बचाने के लिए हम करते हैं। किनका? विंड ब्रेक का। शेल्टर बेल्ट का यूज़ हम जनरली करते हैं क्रॉप को प्रोटेक्ट करने के लिए। बहुत तेज़ हवा चल रही है तो उससे प्रोटेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, शेल्टर बेल्ट का यूज़ करते हैं। समझना, शेल्टर बेल्ट कुछ इस तरीके से होते हैं। एक मान लो ये पेड़ हो गया यहाँ पर, ठीक है, उसके बाद एक छोटा पेड़ आएगा, उसके बाद फिर एक और छोटा पेड़ आएगा, ट्रायंगुलर शेप में होता है वो, इस तरीके से पेड़ लगे होते हैं, ठीक है। तो हवा जब आएगी ना तो ऐसे मूव करेगी, ठीक है, ऐसे मूव करके वह जाती है। ये विंडवार्ड होता है और ये लीवार्ड होता है, ठीक, ये लीवार्ड होता है। तो इसको हम बोलते हैं शेल्टर बेल्ट। शेल्टर बेल्ट में अलग अलग हाइट्स होती हैं, हाइट जितनी होती है उसे 25 टाइम उसकी लेंथ जो है विड्थ रखी जाती है। सारा मैं डिटेल में बताऊंगा, अभी बेसिक समझ लो कि हम शेल्टर बेल्ट का यूज़ करते हैं क्रॉप को प्रोटेक्ट करने के लिए, विंड ब्रेक का हम यूज़ करते हैं हम क्रॉप के साथ साथ फील्ड को प्रोटेक्ट करने के लिए, फील्ड के साथ साथ हमारी जो बिल्डिंग है, घर है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। मान लो हमारे पास एनिमल है और ठंडी हवाएं चल रही है, उससे प्रोटेक्ट करने के लिए। और विंड ब्रेक्स में क्या करते हैं, विंड ब्रेक्स में इस तरह के पेड़ों की कतार, मान लो ये आपकी फील्ड है, तो यहाँ पर इस तरीके से पेड़ों की कतार ये लगाई जाती है, ये, ठीक है, ये, ये विंड को प्रोटेक्ट करने के लिए पूरी स्ट्रिप लगाई जाती है, ठीक है, strip of tree, strip of tree लगाई जाती है। और यहाँ पर जैसे ये श्रब हो गया, श्रब भी लगाते हैं यहाँ पर, यहाँ पर ट्री भी लगाते हैं, है ना, श्रब लगाते हैं, ट्री लगाते हैं, हर्बेशियस प्लांट लगा देते हैं, किसमें, शेल्टर बेल्ट में। तो और ज़्यादा डिटेल में मैं आपको बताऊंगा कहाँ पर, जब इसको आगे हम पढ़ेंगे कहाँ रोल में, वहाँ पर ये सारी चीज़ें आने वाली है। क्यों? क्योंकि इस रोल में क्यों पढ़ेंगे? क्योंकि शेल्टर बेल्ट के लिए कौन कौन से पेड़ यूज़ होते हैं उनके नाम आपको याद करने पड़ेंगे। श्रब कौन से, ट्री कौन से, ये कौन से, विंड ब्रेक के लिए कौन कौन से ट्री पेड़ जो यूज़ होते हैं वो कौन कौन से हैं, तो वहाँ पर मैं डिटेल बताऊँगा। उनकी हाइट कितनी रखते हैं, उनकी विड्थ कितनी रखते हैं, है ना, किस डायरेक्शन में लगाते हैं, ये सारा हम इसके अंदर डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। अभी यहाँ पर समझना है कि प्रोडक्शन, प्रोडक्टिव फंक्शन क्या है और प्रोडक्टिव फंक्शन, फंक्शन क्या है। नंबर तीन पे बात करो तो सोइल कंजर्वेशन आ जाएगा। सोइल कंजर्वेशन, सोइल को संरक्षित करना, ठीक है, पेड़ पौधों से। फिर आपका आ जाएगा मॉइस्चर कंजर्वेशन, मॉइस्चर कंजर्वेशन आ जाएगा, ठीक है। मॉइस्चर कंजर्वेशन के अलावा आ जाएगा soil improvement, soil improvement, soil improvements. और नंबर सिक्स पे आ जाएगा शेड, मतलब छाया भी हमें पेड़ मिलती है। अब छाया किसके लिए? फॉर क्रॉप्स के लिए, जो शेड लविंग प्लांट्स होते हैं, shade loving, shade loving crop जो छायादार फसलें होती हैं उनके लिए शेड का भी काम करते हैं। एनिमल के लिए भी क्या मिल जाएगा और मेन के लिए भी क्या मिल जाएगी, छाया मिल जाएगी। क्लियर है? तो ये फंक्शनल बेसिस पर agroforestry system को यहाँ पर थोड़ा सा क्लासीफाई किया गया है। तो फंक्शनल बेसिस पे क्या है, दो तरीके से, एक तो प्रोडक्शन फंक्शन क्या है, प्रोडक्टिव फंक्शन क्या है। प्रोडक्शन फंक्शन में ये सारी चीज़ें मिलेगी, इनको डिटेल में समझेंगे कि फूड के लिए कौन-कौन से ट्री यूज़ होते हैं, फॉडर के लिए कौन-कौन से ट्री यूज़ होते हैं, फ्यूल वुड के लिए कौन-कौन से ट्री यूज़ होते हैं, प्लाईवुड के लिए कौन से यूज़ होते हैं, इंडस्ट्रियल वुड के लिए कौन से होते हैं, पल्प वुड के लिए कौन से होते हैं, इनको सबको हम कहाँ पढ़ेंगे, रोल ऑफ forestry में, ठीक है। यहाँ बस ये समझ लो, ये आते हैं प्रोडक्शन फंक्शन के अंदर। प्रोडक्टिव में भी आगे हम पढ़ेंगे रोल ऑफ forestry के अंदर शेल्टर बेड क्या होता है और इसके लिए कौन-कौन से ट्री यूज होते हैं, विंड ब्रेक क्या होता है, इसके लिए कौन-कौन से ट्री यूज होते हैं, सोइल कंजर्वेशन में कौन से ट्री काम आते हैं, सोइल मॉइस्चर कंजर्वेशन में, सोइल इंप्रूवमेंट्स में शेड लविंग ट्री कौन-कौन से हैं, छायादार जो छाया देने वाले पेड़ कौन-कौन से हैं, जो हमारी क्रॉप एनिमल और मेन को जो क्या देते हैं, छाया देते हैं, ठीक है। इनको डिटेल में हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। तो ये फंक्शनल बेसिस पर इतनी सी चीज़ें हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं फंक्शनल बेसिस के बाद Socioeconomic basis. Third number जो है वो है Socioeconomic basis. Socioeconomic basis, ठीक है। Socioeconomic basis की बात करें तो यहाँ पर कई तरीके के क्लासिफिकेशन आपको मिलेंगे Socioeconomic basis में। Socioeconomic basis में सोशल कंसिडरेशन के बेसिस पर या Socioeconomic कंसिडरेशन के बेसिस पर, ये मैं बोल सकता हूँ based on Socioeconomic consideration.
तीन प्रकार से क्लासिफिकेशन यहाँ पर मिलेगा आपको। यहाँ पे सबसे पहले आपको मिलेगा, वो मिलेगा आपको subsistence, subsistence agroforestry system, subsistence agroforestry system मिलेगा। सेकंड मिलेगा आपको कॉमर्शियल, कॉमर्शियल agroforestry system, और नंबर तीन पर मिलेगा इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट agroforestry system. ये तीन चीज़ें यहाँ पर आपको मिलने वाली है। क्लियर है? सबसिस्टेंस agroforestry सिस्टम्स और आपको मिलेगा यहाँ पर intermediate agroforestry systems and intermediate agroforestry systems. Clear है? चलिए अब वन बाय वन समझते हैं सबसिस्टेंस का मतलब क्या है। बच्चा सबसिस्टेंस का जो मतलब है ना वो होता है जीवन निर्वाह। सबसिस्टेंस, सबसिस्टेंस का मतलब होता है जीवन निर्वाह। मतलब मान लो कोई फार्मर है, उसके पास बहुत ही कम जमीन है, बहुत ही कम भूमि है, बहुत ही लेस होल्डिंग है, है ना, तो वो, वो क्या करेगा, वो अपने और अपने परिवार के भरण पोषण के लिए ही खेती पर कर पाएगा। मान लो उसके पास less than one hectare, less than point five hectare है और उससे भी कम है, मार्जिनल से भी कम है उसके पास, तो वो क्या करेगा, वो उतना ही वहाँ पर प्रोडक्शन ले पाएगा जितना उस फैमिली के लिए आवश्यक है, खुद के लिए या उसकी फैमिली के लिए या फैमिली की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उतना ही वो लगा पाएगा। तो इसको हम बोलते हैं सबसिस्टेंस या जीवन निर्वाह फार्मिंग, है ना। तो वहाँ पर क्या यूज़ करता है वो, वो जो है इंटरनल बोल सकते हैं, उसके पास जो भी इनपुट्स होते हैं, जो भी इनपुट्स होते हैं, जैसे गाय का गोबर हो गया या सड़ी गली सब्जियां हो गई, उससे जो है खाद बनाकर वो यूज़ करता है, जो एक्सटर्नल इनपुट का यूज़ नहीं करता। तो लो इनपुट होते हैं, उसको प्रोडक्शन भी क्या मिलता है, लो ही मिलता है। साथ ही साथ क्या होगा, वहाँ पर प्रोडक्शन भी, अ, जो है लो होगा, इनपुट्स भी लो लगाएगा, आउटपुट भी उसको लो मिलेगा, तो वो उतना ही कर पाएगा जितना उसकी फैमिली को नीड है। मतलब वो मार्केट में सेल करने के लिए जो है प्रोडक्शन नहीं ले पाएगा, मार्केट में सेल करने के लिए प्रोडक्शन नहीं ले पाएगा, क्योंकि उतना ही कर पाएगा जितना उतनी फैमिली की रिक्वायरमेंट है। ठीक है, तो यहाँ पर सबसिस्टेंस का मतलब आप समझ गए। तीन तरह की फार्मिंग हम अक्सर पढ़ते हैं, है ना, सबसिस्टेंस पढ़ते हैं। और ये जो सबसिस्टेंस फार्मिंग में अंदर जो आते हैं, इसके अंदर जो फार्मर्स होते हैं या जो भी, आ, agroforestry करते हैं, उनके पास बहुत ही कम कैपेसिटी होती है इन्वेस्टमेंट करने की। क्यों इन्वेस्टमेंट करने की कैपेसिटी क्यों होती है? क्योंकि एक पास लैंड होल्डिंग सबसे कम है और वो अपनी फैमिली रिक्वायरमेंट को ही फुलफिल करने के पर्पज से काम करता है, तो इन्वेस्टमेंट की कैपेसिटी इनके पास कम होती है। मतलब वो इनपुट जो है काफ़ी लो इनपुट यूज़ करता है। लो इनपुट मतलब उसके पास जो है वही इनपुट वो यूज़ करता है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो सबसिस्टेंस फार्मिंग है वो एक तरह से क्या होता है, based on requirement of farmers family. हम ऐसा बोल सकते हैं कि जो सबसिस्टेंस फार्मिंग है, agroforestry system है, वो क्या होता है, fulfil the basic requirement of, यह समझ लो, सबसिस्टेंस का मतलब क्या हो गया, fulfil the basic requirement of a small family having less holding. जिसके पास भूमि बहुत कम है वो अपनी फैमिली या जो छोटी सी उसकी जो फैमिली है उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए जो agroforestry system होता है उसको सबसिस्टेंस agroforestry system कह सकते हैं। मतलब दे हैव वेरी लिटिल या very less capacity of investment. इनके पास जो है बोल सकते हैं क्या, लो इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी। क्या होती है इनके पास, less investment, less investment capacity. इनके पास जो है कैपेसिटी जो है वो बहुत ही कम होती है या होती नहीं है, ऐसा समझ लो, बहुत ही लो इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी होती है। मतलब ये जो इनका पास मार्जिनल, अ, जो सरप्लस होता है प्रोडक्शन के लिए, प्रोडक्शन फॉर दी सेल, मतलब इनके पास जो है सेल करने के लिए जो प्रोडक्शन होता है वो बहुत ही कम होता है या न के बराबर होता है। ठीक है, दूसरा हम बात करते हैं कमर्शियल, मतलब हम यहाँ पे बात कर सकते हैं लो इनपुट, लो इनपुट और लो आउटपुट, लो आउटपुट, इस प्रिंसिपल पर ये काम करता है। लो इनपुट्स यहाँ पर होते हैं और लो आउटपुट्स इनको मिलता है, क्योंकि इनके पास जो भी इनपुट्स होते हैं, इनपुट्स क्या, फैमिली लेबर ही काम करेंगे, खुद ही काम करेंगे वो लोग। इनके पास जो भी गोबर का, गाय का और जो भी कूड़ा कचरा होता है उससे जो खाद बनाएंगे वही वो यूज़ करेंगे, एक्सटर्नल कुछ भी यूज़ नहीं करते, इसलिए लो इनपुट लो आउटपुट हो जाएगा। कॉमर्शियल हम बोल सकते हैं कि इसका मेन पर्पज क्या होता है, इसका मेन पर्पज होता है प्रोडक्शन, सेल फॉर प्रोडक्ट या सेल, सेल ऑफ प्रोडक्ट। ठीक है, इसका मेन पर्पज ही क्या है, सेल ऑफ प्रोडक्ट, प्रोडक्ट को सेल करना। मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चा, यहाँ पर जो है लॉन्ग स्केल प्रोडक्शन होता है। क्या होता है, long scale production on a commercial basis. क्या होगा, ऑन ए कॉमर्शियल बेसिस, मतलब व्यापारिक आधार पर ही यहाँ पर बड़े स्तर पर प्रोडक्शन किया जाता है। ठीक, कॉमर्शियल का मतलब ही क्या है, यहाँ पर हाई इनपुट और हाई आउटपुट कॉन्सेप्ट पर यह काम करता है। किस प्रिंसिपल पर यह काम करता है, हाई इनपुट, हाई इनपुट और हाई आउटपुट, ये कॉन्सेप्ट पर काम करता है। हाई इनपुट मतलब हम यहाँ पर केमिकल फर्टिलाइजर वगैरह सब यूज़ करेंगे, क्यों? क्योंकि हमें कॉमर्शियल बेसिस पर यहाँ पर काम करना है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट चाहिए, बेनिफिट चाहिए जो है, इसके लिए हम क्या करेंगे, केमिकल फर्टिलाइजर्स या जो इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड सब यूज़ करेंगे, और इसीलिए इसको बोलते हैं हाई इनपुट, है ना, जिससे हमें क्या मिलेगा, प्रोडक्शन ज़्यादा मिलेगा, और प्रोडक्शन ज़्यादा मिलेगा तो हमें क्या मिलेगा, इनकम या प्रॉफिट ज़्यादा होगा। तो ये कॉमर्शियल agroforestry system के अंदर आ जाता है। तो इसका मेन पर्पज ही क्या है, मेन पर्पज ही क्या है, ठीक है, sale of product, sale of product, product को सेल करना। क्यों सेल करना? ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हमें क्या मिले, इनकम मिले, प्रोडक्शन मिले, ठीक है। तो ये किस पे काम करता है, high high input high output काम करता है। इंटरमीडिएट जो क्या होता है, ये कॉम्बिनेशन है, ये हम बोल सकते हैं, हाँ अब बोल सकते हैं combination, combination of subsistence agroforestry system and commercial, commercial agroforestry system, ये दोनों चीज़ें यहाँ पर होती हैं, ठीक है। मतलब सबसिस्टेंस मतलब कि फैमिली की जो नीड है, फैमिली की जो रिक्वायरमेंट है उसको भी फुलफिल करना, प्लस जो भी हमारे पास सरप्लस प्रोडक्शन है, मतलब जो एक्स्ट्रा प्रोडक्शन है उसको मार्केट में सेल करना और हमें कुछ ना कुछ अर्निंग भी उससे हो। मतलब फैमिली रिक्वायरमेंट को पूरा करने के साथ साथ हमें कुछ अर्निंग भी मिले, कुछ इनकम भी हमारी हो, तो वो इंटरमीडिएट agroforestry system के अंदर आ जाएगा, जहाँ पर कमर्शियल, कमर्शियल और सबसिस्टेंस दोनों का कॉम्बिनेशन यूज़ किया जाता है। कमर्शियल का क्या होता है, कंप्लीटली जो है आपको मार्केट में सेल करके प्रॉफिट लेना। यहाँ क्या हो गया, हमारी फैमिली की आवश्यकता के अनुसार ही काम करना, और इंटरमीडिएट मतलब कि दोनों फैमिली की आवश्यकता भी पूरी हो और हमें साथ साथ कुछ इनकम भी जनरेट हो। तो ये subsistence agroforestry, commercial agroforestry system और intermediate agroforestry system based on Socioeconomic consideration. अब इसी में आ जाता है क्या, एक बेस्ड ऑन मैनेजमेंट, सेकंड जो है इसी में B based on management, based on, देखो मैनेजमेंट के बेसिस पे कैसे Socioeconomic क्लासिफिकेशन है। मैनेजमेंट के बेसिस पे दो प्रकार को आपको मिलेगा, एक मिलेगा आपको intensely, intensive, intensive managed system, intensive management system, और दूसरा आपको मिलेगा एक्सटेंसिव, एक्सटेंसिव मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है। ये दो तरीके के सिस्टम मिलेंगे बेस्ड ऑन मैनेजमेंट। अब इंटेंसिव का मतलब क्या होता है, पहले इंटेंसिव फार्मिंग समझो। इंडिया के अंदर जो मोस्टली फार्मिंग होती है वो इंटेंसिव फार्मिंग ही होती है। इंटेंसिव का मतलब होता है कि हमारे पास ज़मीन बहुत ही कम है, मतलब पर यूनिट एरिया में ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन लेना और ज़्यादा से ज़्यादा इनपुट का यूज़ करना। जैसे कि हमारे पास छोटे-छोटे एरियाज़ होते हैं, फार्मर के पास छोटे-छोटे एरियाज़ होते हैं, वहाँ पर वो, अ, कई सारी क्रॉप ले लेता है, मल्टीपल क्रॉपिंग, इंटरक्रॉपिंग सारी चीज़ें करता है और कई सारी मशीनरी, कई सारे इनपुट्स का यूज़ करता है, केमिकल फर्टिलाइजर और सब कुछ, लेबर वगैरह सब कुछ, ये सब हाई यूज़ होते हैं। तो इसको बोलते हैं इंटेंसिव फार्मिंग। इंडिया के अंदर यही सबसे ज़्यादा होती है। सिर्फ अगर आप साउथ वाला बेल्ट केरला और कर्नाटका छोड़ दो तो वहाँ पर एक्सटेंसिव होते हैं। एक्सटेंसिव का मतलब समझो, इंटेंसिव समझ गए, मतलब कि मोर इनपुट and more production per unit area, मतलब एक पर्टिकुलर एरिया में ज़्यादा इनपुट लगाकर ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन लेना इंटेंसिव फार्मिंग हो गई, जो इंडिया के अंदर होती है मोस्टली। एक्सटेंसिव का मतलब हो गया लो इनपुट, लो इनपुट का यूज़ करना, लार्ज एरिया रहेगा और वहाँ पर आपको मोर प्रोडक्शन लेना, low input more production in large area. जैसे कि कर्नाटका और केरला में आप देखोगे वहाँ पर आपको, या फिर आप आसाम में देखोगे कि चाय के बड़े-बड़े बागान हैं, बड़े-बड़े खेत हैं, वहाँ पर पूरे खेत में सिर्फ क्या करते हैं वो चाय लगाते हैं पूरे फार्मिंग, ठीक है, और हर साल वहाँ पर वह क्या होते हैं, चाय लगाते हैं। अब वो लार्ज एरिया है, बड़ा एरिया है, मान लो एक हेक्टेयर, दो हेक्टेयर, दस हेक्टेयर में उन्होंने चाय की खेती की और वहाँ पर इनपुट कम यूज़ होगा। क्यों? क्योंकि उसी, जो, मान लो टी क्रॉप है, टी क्रॉप के अकॉर्डिंग जो एक आध मशीनरी उसमें यूज़ होती है वही यूज़ होगी, लेबर जो है उसी प्रकार से उसमें लगेंगे, है ना, सिर्फ उसी के पर्पज़ के लगेंगे जो टी क्रॉप में चाहिए, तो इनपुट वहाँ पर कम लगेगा और एरिया ज़्यादा है और प्रोडक्शन भी वहाँ पर जो है टी का मिलने वाला है। तो उसको बोलते हैं एक्सटेंसिव, मतलब कि एक ही तरह की खेती बड़े एरिया में करना, है ना, मतलब कि एक ही प्रकार की खेती बड़े एरिया में करना और वहाँ पर इनपुट की कम आवश्यकता होती है, तो उसको हम एक्सटेंसिव बोल देते हैं। और इंटेंसिव का मतलब होता है मल्टीपल क्रॉपिंग हम कर रहे हैं, छोटे से एरिया में कर रहे हैं और कई सारे इनपुट्स लगा रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन ले रहे हैं। तो यहाँ पर क्या होगा इंटेंसिव मैनेजमेंट सिस्टम agroforestry के अंदर, तो यहाँ पे हो जाएगा बच्चा, हमें क्या करना है, मोर प्रोडक्शन लेना है पर यूनिट एरिया, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, इंटेंसिव हम क्यों करेंगे, more production per unit area, more production per unit area, ये होता है इंटेंसिव का मतलब कि हमें पर यूनिट एरिया में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन लेना है एज ए होम गार्डन या फिर, अ, ट्री विथ एग्रीकल्चर क्रॉप, ठीक है, area as a home garden, home garden के बारे में कल हमने पढ़ा है, एज ए होम गार्डन या tree with agriculture crop, tree with agriculture crop. पेड़ों के साथ साथ आप एग्रीकल्चर क्रॉप भी ले रहे हो तो पर यूनिट एरिया में आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन लेना है, ठीक है। ट्री ले रहे हो और एग्रीकल्चर क्रॉप ले रहे हो, agroforestry हो गया। अब इसमें कम एरिया में, छोटे से एरिया में, पर्टिकुलर एरिया में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन लेना इंटेंसिव सिस्टम मैनेजमेंट सिस्टम हो जाएगा। और इंटेंसिव, इंटेंसिव मैनेजमेंट सिस्टम का मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर, यहाँ पर आ जाएगा जैसे कि आपका शिफ्टिंग कल्टीवेशन, ठीक। अब यहाँ पर एग्जाम्पल आ जाएगा shifting cultivation, shifting cultivation, shifting cultivation कैसे एग्जाम्पल आ गया बच्चा, यहाँ पर देखो ये क्या करते हैं, पेड़ों को काटते हैं, है ना, एक पर्टिकुलर एरिया में एक ही क्रॉप को, एक ही क्रॉप को ईयर आफ्टर ईयर लगाते हैं, ईयर आफ्टर ईयर एक ही क्रॉप को लगाते हैं उसी लार्ज एरिया में, उस लार्ज एरिया में, ठीक है। एक ही पर्टिकुलर क्रॉप को, ये क्रॉप जो है फिक्स है, साल दर साल एक ही क्रॉप को लगाते हैं एक बड़े एरिया में, लार्ज एरिया में, ठीक है। तो इसको हम एक्सटेंसिव बोल सकते हैं, मतलब कि लार्ज एरिया में खेती करना एक्सटेंसिव है और छोटे-छोटे एरिया में खेती करना और हमें क्या करना, वहाँ पर ज़्यादा प्रोडक्शन लेना, ज़्यादा इनपुट का यूज़ करना इंटेंसिव है। तो एक्सटेंसिव मैनेजमेंट सिस्टम में शिफ्टिंग कल्टीवेशन आपका आ जाता है, ठीक है। सिल्वो पास्चर भी आप ले सकते हो, शिफ्टिंग कल्टीवेशन के साथ सिल्वी पास्चर, सिल्वी पास्चर भी आ जाएगा, सिल्वीपास्चरल सिस्टम भी एक्सटेंसिव के अंदर आ जाएगा, क्योंकि पेड़ पौधे की बात हो रही है, साथ में पास्चर ग्रासेस की बात हो रही है, एनिमल्स की बात हो रही, तो वो भी एक्सटेंसिव मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर आ जाएगा। तो ये बेस्ड ऑन मैनेजमेंट हो गया। इसके बाद जो आता है हमारा बेस्ड ऑन टेक्नोलॉजी, ठीक है, नंबर तीन या C, based on technology, based on technology, technology के बेसिस पर अगर बात करें तो, तो लो टेक्नोलॉजी, हाई टेक्नोलॉजी, दो तरीके से यहाँ पर क्लासिफिकेशन है। लो टेक्नोलॉजी, ठीक, दूसरा आपको मिलेगा हाई टेक्नोलॉजी, हाई टेक्नोलॉजी, और तीसरा मिलेगा intermediate technology, inter intermediate technology. ये तीन तरीके का सिस्टम यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। अब लो टेक्नोलॉजी का क्या मतलब है? लो टेक्नोलॉजी का मतलब है प्रिमेटिव टाइप, है ना, पुराने समय में जैसे होती थी, जैसे लो टेक्नोलॉजी का मतलब होता है primitive type, primitive type, primitive type मतलब यहाँ आ जाएगा आपका शिफ्टिंग कल्टीवेशन, क्या आ जाएगा? शिफ्टिंग कल्टीवेशन। कल्टीवेशन कोई टेक्नोलॉजी का यूज़ नहीं होता है, किसी प्रकार की कोई टेक्नोलॉजी का यूज़ नहीं होता, कोई मॉडर्न टेक्नोलॉजी का यूज़ नहीं होता है, बस पुराने समय में जो परंपरागत चीज़ें जो हैं, पेड़ों को काट कर खेती करना, ये लो टेक्नोलॉजी बोल सकता है, यहाँ पे टेक्नोलॉजी नहीं है। और हाई टेक्नोलॉजी का मतलब होता है मॉडर्न टेक्नोलॉजी, यहाँ पर क्या यूज़ होगी? मॉडर्न टेक्नोलॉजी। मॉडर्न टेक्नोलॉजी जैसे मान लो अभी रिसेंटली टिश्यू कल्चर कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? टिश्यू कल्चर कर रहे हैं, ठीक है। बायोटेक्नोलॉजी है ना, जेनेटिक, जेनेटिक मॉडिफाइड वेराइटीज़ बना रहे हैं ना, बायोटेक्नोलॉजी कर रहे हैं, जीएम क्रॉप बना रहे हैं, genetic engineering, genetic engineering, genetic engineering कर रहे हैं। तो वहाँ पर हम जैसे बीटी क्रॉप हो गया है, सोमोकोनल क्रॉप्स हो गया है, ट्रांसजेनिक प्लांट बना रहे हैं, तो ये सारा क्या है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी के अंदर है। इंटरमीडियम में ये हो जाएगा कॉम्बिनेशन, है ना, combination between low and high, low and high technology, ठीक है, लो एंड टेक्नोलॉजी। और most of the agroforestry system इसी में आता है, most of the agroforestry system इसी के अंदर आता है, ठीक है। Most of the agroforestry system किसके अंदर आता है? इंटरमीडिएट के अंदर ही आते हैं। तो ये बेस्ड ऑन टेक्नोलॉजी हो गया। नेक्स्ट एक और है इसके अंदर, based on utilization of land, based on utilization of land, ठीक है, based on utilization of land. तो based on utilization of land के बेसिस पर जो है आप समझोगे यहाँ पे, तो सबसे पहले इसमें आता है होम स्टेट, Home street agroforestry, home street agroforestry. ये किसी बच्चे ने मुझसे डाउट भी पूछा था, जो मैंने पहले भी बता दिया था एक बार। होम स्टेट agroforestry का मतलब होता है कि वहाँ पर आप जो है फ्रूट ट्री भी ले लो, है ना, मल्टीपर्पज़ ट्री भी लगा लो, है ना, जिसकी कैनोपी कम हो, ठीक है। मान लो आपने क्या लिया, यहाँ पर एक फ्रूट ट्री ले लिया, है ना, होम स्टेट की बात कर रहा हूँ, जिसकी कैनोपी कम है, ठीक। फिर आपने क्या किया, यहाँ पर आपने क्या ले लिया, यहाँ पर मान लो वेजिटेबल या जो भी है, आपने क्या ले लिया यहाँ पर, स्पाइसेस क्रॉप या और छोटा ट्री ले लिया। उसके बाद मान लो यहाँ पर आपने इस तरीके की और दूसरी क्रॉप ले ली, मल्टी टायर जिस सिस्टम जिसको हम बोलते हैं ये, ठीक, इस तरीके से। तो ये काफ़ी डेंस सिस्टम है। क्या है ये? डेंस सिस्टम है, डेंस सिस्टम होता है। घर के पीछे आप इस तरीके का सिस्टम यूज़ कर सकते हो, इसको बोलते हैं home street agroforestry. Home street agroforestry का मतलब होता है प्रोडक्शन ऑफ फ्रूट ट्री। यहाँ पर आप क्या लोगे, production of fruit tree plus यहाँ पर क्या करोगे, selection, selection of multipurpose tree, multipurpose tree का यूज़ करोगे, having less canopy, multipurpose trees having less canopy, जिसकी क्या हो, कैनोपी कम हो, कैनोपी कम होगा तभी तो हम ले पाएंगे बीच में, है ना। एंड शेड लविंग प्लांट, और इसके अलावा आप ले सकते हो क्या, श्रब ले सकते हो, है ना, वेजिटेबल यहाँ पर ले सकते हो, वेजिटेबल के अलावा स्पाइसेस आप ले सकते हो, and many shade loving plant, and many shade loving plant. क्यों? क्योंकि छायादार प्लांट इसीलिए मेनी शेड लविंग क्रॉप ले सकते हो, मेनी शेड लविंग क्रॉप्स, ठीक है। जैसे मान लो इसको मल्टी लेयर्ड भी बोलते हैं, होम स्टेट agroforestry को मल्टी लेयर्ड भी बोलते हैं। देखो एक लेयर ये हो गई, दूसरी लेयर में जो है लेस कैनोपी वाले प्लांट लेंगे, उसके बाद आप जो है शेड लविंग क्रॉप ले सकते हो ताकि हवा में आराम से ये ग्रो कर सके, छाया में आराम से ग्रो कर सके, क्योंकि इसको सनलाइट नहीं मिलेगी, मल्टी लेयर हो जाएगा तो सनलाइट का, सनलाइट का इशू आएगा। तो इसको होम स्टेट agroforestry या होम गार्डन बोल सकते हैं, और ये काफ़ी डेंस सिस्टम होता है, ठीक है। इसके अंदर, इसी के अंदर नंबर दो पे हम बात करें, ठीक है, इसी के अंदर नंबर टू, तो ये आ जाएगा farm forest, farm land forest, ठीक है, फार्म लैंड फॉरेस्ट बी, इसी के अंदर क्या आ जाएगा, फार्म लैंड फॉरेस्ट, ठीक है, सी आ जाएगा क्रॉप फार्म फॉरेस्ट, ठीक है, डी आ जाएगा क्रॉप फार्म फॉरेस्ट के बाद fish farm forest, fish farm forest, D के बाद ई एनिमल फार्म फॉरेस्ट, animal farm forest. अब एनिमल फार्म फॉरेस्ट के अंदर और आप जाओगे अंदर, इसके अंदर, तो इसके अंदर क्या आ जाता है, पोल्ट्री, एनिमल के अंदर ही आएगा poultry farm forest, poultry farm forest, ठीक। इसी के अंदर आपको मिलेगा dairy farm forest, dairy farm forest. इसी के अंदर नंबर तीन आपको मिल जाएगा beef farm forest, beef farm forest. इसी के अंदर आपको मिल जाएगा केटल फार्म फॉरेस्ट, और इसी के अंदर आपको मिल जाएगा इंटीग्रेटेड फार्म फॉरेस्ट। इंटीग्रेटेड का मतलब आप यहाँ पर सब ले सकते हो, पोल्ट्री, डेयरी, बीफ, कैटल, सबका कॉम्बिनेशन फार्म फॉरेस्ट। अब फार्म लैंड फॉरेस्ट मतलब कि जो भूमि है वहाँ पर आप फार्म है, फार्म लैंड फॉरेस्ट है, तो फार्म लैंड फॉरेस्ट का मतलब ये हो गया कि वहाँ पर आप पेड़ भी लगा रहे हो, जो भूमि है हमारे पास वहाँ पर आप पेड़ पौधे भी लगा रहे हो। क्रॉप फार्म फॉरेस्ट का मतलब ये हो गया कि जो आपकी फार्म है, फार्म के जो क्रॉप क्रॉप है, क्रॉप के चारों ओर जो जगह पड़ी है या बीच में है, आपने पेड़ पौधे लगा रखे हैं जो फार्म फॉरेस्ट में पड़ा है। फिश फार्म फॉरेस्ट मछलियों के साथ साथ पेड़ पौधे, एनिमल मतलब एनिमल, एनिमल के साथ साथ पेड़ पौधे, एनिमल के साथ साथ पेड़ पौधे, ठीक है बच्चा। Poultry farm, dairy farm, beef farm, cattle farm और इन सबको मिला दो तो इंटीग्रेटेड फार्म हो गया, ठीक है। एनिमल फार्म फॉरेस्ट मतलब एनिमल के साथ पेड़ पौधे लगाना, ये सब बेसिक चीज़ें हैं, नहीं भी पढ़ोगे तो चलेगा। इसके साथ एक और आता है रोड साइड forestry, एफ है ना, road side forestry, road side forestry, road side forestry या रोड साइड agroforestry, ठीक है, रोड साइड forestry या road side agroforestry, road side agroforestry. Road side agroforestry का क्या मतलब है, यहाँ पर आप क्या लोगे, बड़े बड़े पेड़ लोगे, टाल पेड़ लोगे रोड की साइड में जिनकी कैनोपी बहुत कम हो, और उसके साथ साथ में आप क्या ले सकते हो, उसके साथ साथ में आप क्रॉप ले सकते हो या श्रब ले सकते हो, वेजिटेबल झाड़ियाँ कुछ भी आप ले सकते हो, ठीक है। इसको बोलते हैं रोड साइड forestry, समझ गए ना। रोड साइड forestry मतलब क्या हो गया, ठीक है, जिससे क्या होता है, जो सोइल है, सोइल इरोजन को बचाने के लिए सोइल भी क्या हो जाएगी, वहाँ पर बाइंड हो जाएगी, ठीक है, सोइल भी क्या हो जाएगी, बाइंड हो जाएगी ग्रासेस की वजह से या वहाँ पर जो भी आप क्रॉप्स लोगे उसकी वजह से। तो यहाँ पर क्या हो गया, हम ले सकते हैं क्या, production of deep rooted, deep rooted tall tree, deep rooted आपने टाल ट्री लिया with narrow canopy, with narrow canopy, जिसकी क्या हो, कैनोपी कम हो, ठीक है, जिसकी कैनोपी कम हो, ये आप ले सकते हो। फिर आपकी यहाँ पर क्या होता है, सोइल बिल्डिंग, सोइल बिल्डिंग होगी, ठीक, सोइल को आप बाइंड कर सकते हो, सोइल को आप बिल्ड कर सकते हो, ठीक, along with, along with Along side, along side of road, road हो गया, रेलवे लाइन हो गई, ठीक है, रोड, रेलवे लाइन, ईटीसी, ठीक, इसको बोलते हैं road side forestry. Deep rooted पेड़ ले लो आप वहाँ पर रोड की साइड में, और जो भी वहाँ पर जगह बची है वहाँ पर आप सॉइल बिल्डिंग मतलब सॉइल को बाइंड करने के लिए रोड की साइड में या रेलवे की साइड में वहाँ पर आप जो है डीप रूटेड पेड़ लगा सकते हो जिसकी कैनोपी कम हो, ठीक है। ये रोड साइड agroforestry system होता है। लास्ट वन बचा है आपका Ecological Basis पर, जो भी है चौथा Ecological Basis. इसको नहीं भी पढ़ोगे तो भी चलेगा बच्चा, इसमें कुछ है ही नहीं, इसमें कुछ नहीं है। Ecological Basis पे यहाँ पर आ जाएगा आपका tropical system, tropical, sub tropical, tropical, sub tropical, temperate, temperate और चौथा आ जाएगा सब अल्पाइन, सब अल्पाइन और पांचवा आ जाएगा अल्पाइन। अल्पाइन मतलब समझते हो, ऊंचे ऊंचे पहाड़, ठीक है, ऊंचाइयों पर, उच्चतम ऊंचाइयों पर अगर वहाँ पर आप ढलान पर आप अपने पेड़ पौधे लगा रहे हैं तो उसको आपको अल्पाइन फॉरेस्ट बोल सकते हो। अल्पाइन का मतलब क्या होता है, हाईएस्ट ऊंचाई हम बोल सकते हो, या पर सबसे ऊंचा पहाड़, उसकी पहाड़ की ढलानों पर अगर आप पेड़ पौधे ट्री लगा रहे हो तो अल्पाइन फॉरेस्ट आप बोल सकते हो, ठीक है। अल्पाइन का मतलब ही क्या हो गया, उच्चतम हाइट, ठीक है, हाईएस्ट पॉइंट बोल सकते हैं, माउंटेन आप बोल सकते हो, ठीक है, माउंटेन बोल सकते हो। ट्रॉपिकल मतलब कि यहाँ पर क्या होगा, टेम्परेचर हाई होगा, टेम्परेचर हाई, जो ह्यूमिडिटी है वो क्या होगी, ह्यूमिडिटी होगी लो। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, सिल्वी पास्चर, क्या कर सकते हो, सिल्वी पास्चर सिस्टम यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। सब ट्रॉपिकल में ये सूटेबल होता है agroforestry के लिए, सूटेबल फॉर agroforestry के लिए। टेम्परेट आ जाएगा, यहाँ पर लो टेम्परेचर होता है, ठीक है, और ये भी किसके लिए है, सिल्वी पास्चर के लिए, सिल्वी पास्चरल के लिए यूज़ कर सकते हो। अल्पाइन में क्या होता है, स्मॉल एंड मीडियम माउंटेन, और यहाँ पे natural and artificial vegetation, natural and artificial vegetation आप यूज़ कर सकते हो, वेजिटेशन यहाँ पर होती है, ठीक है। सब अल्पाइन मतलब कि मीडियम और स्मॉल माउंटेन है जिसकी ढलान पर आप क्या कर सकते हो, नेचुरल या आर्टिफिशियल वहाँ पर वेजिटेशन आपको मिल सकती है। और ये हो सकता है हाईएस्ट माउंटेन, हाई माउंटेन, ये हो जाएगा आपका हाई माउंटेन। तो यहाँ पर सिर्फ क्या आएगी, नेचुरल वेजिटेशन, नेचुरल वेजिटेशन। ये नहीं भी पढ़ोगे तो चलेगा, इसका कोई क्वेश्चन नहीं बनता यहाँ से, ठीक है। बस इकोलॉजिकल में ये आ सकते हो, tropical, sub tropical, temperate, sub alpine, alpine, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो ये हमारा agroforestry system जो था स्ट्रक्चरल बेसिस पे, Functional बेसिस पे, Socioeconomic बेसिस पे और Ecological Basis पर सब यहाँ पर कंप्लीट होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे रोल ऑफ फॉरेस्ट, ठीक है। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।